So students, welcome to this new chapter, structure of the atom. Last chapter में हमने Atom के बारे में काफी बात की है, इस चैप्टर में और डिटेल में Atom को देखेंगे। तो लास्ट चैप्टर में जो कुछ इंपॉर्टेंट बात हमने देखी है उसको मैं यहां पे लिखूंगा कि Atom is very small. हमने देखा Atom बहुत छोटा होता है, इतना छोटा होता है कि उसको नेकेड आई से तो देखा ही नहीं जा सकता। एवरीथिंग मेड ऑफ Atom, दुनिया में हर चीज Atom की बनी होती है, पहाड़ Atom के बने हुए हैं, हम लोग Atom के बने हुए हैं, पेन Atom का बना होता है, ये कंप्यूटर जिस पे आप ये वीडियो देख रहे हैं वो Atom का बना हुआ है। एवरीथिंग जो है वो दुनिया में Atom का बना होता है। इनडिविजिबल, हमने देखा Atom को फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता। स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है वो, उससे छोटा और कुछ भी नहीं हो सकता है। सही बात है। अब देखो Atom की जो डिस्कवरी हुई थी वो बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कवरी थी in the history of science, इसलिए साइंटिस्ट बहुत एक्साइटेड थे Atom की डिस्कवरी को लेके। अब दुनिया भर में साइंटिस्ट लोग Atom से रिलेटेड बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करने लगे ताकि हम Atom को और अच्छे से समझ पाए। तो बहुत सारे एक्सपेरिमेंट में कुछ इंटरेस्टिंग बात देखने को मिली। क्या देखने को मिला? जैसे ये Atom है, बहुत ही छोटा Atom, इतना छोटा कि हम इसको देख भी नहीं सकते नेकेड आई से। कुछ एक्सपेरिमेंट्स में ऐसा देखा गया कि इस Atom के अंदर से, इस Atom के अंदर से बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टिकल्स निकल रहे हैं। सोचिए आप, ये तो Atom खुद ही इतना छोटा है, उसके अंदर से और भी छोटे-छोटे पार्टिकल्स निकल रहे थे। तो ये जो पार्टिकल्स था इनको बोला जाता है generally sub atomic particles, sub atomic particles. तो सब एटॉमिक पार्टिकल्स का क्या मतलब है student? Sub atomic particles are particles inside atom, inside atom. देखें ये जो है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइंडिंग थी। क्यों इंपॉर्टेंट फाइंडिंग थी? क्योंकि अभी तक हम ये सोच रहे थे कि Atom जो होता है वो स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है। अभी अभी मैंने आपको रिकॉल भी करवाया था। क्या ये सही है? बताएं आप। नहीं, अब ये बिल्कुल भी सही नहीं है। तो हमने ये देखा कि Atom से भी छोटे पार्टिकल्स होते हैं जो Atom से निकलते हैं। ठीक है, तो अब Atom सबसे छोटा पार्टिकल नहीं रह गया था, उससे भी छोटे पार्टिकल्स होते हैं, हम ये जान गए थे, और वो Atom के अंदर होते हैं। फिर डाल्टन ने ये कहा था, जो कि हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा है, डाल्टन ने क्या बोला था कि एटम्स आर इनडिविजिबल, इनडिविजिबल, जैसा मैंने आपको थोड़ी देर पहले रिकॉल भी कराया। ये जो बात है वो गलत प्रूव हो गई अब, क्योंकि Atom के अंदर तो और भी छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं। तो अब ये स्टैब्लिश हो गया कि atoms are not, atoms are not indivisible.
एटम्स जो होते हैं वो इनडिविजिबल नहीं होते हैं। डाल्टन ने ये जो बात बोली थी वो गलत प्रूव हो गई। Atom के अंदर और छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, Atom के अंदर अपनी एक दुनिया होती है। सोच के देखें आप, कितना छोटा सा Atom है, उसके अंदर भी पार्टिकल्स है, उसके अंदर भी अपनी एक दुनिया है। वो दुनिया क्या है वही हम इस चैप्टर में डिटेल में थोड़ा देखने वाले हैं। तो चले स्टूडेंट्स, हम अटैक करते हैं इस चैप्टर में पूरे जोश के साथ। Okay students, charged particles in matter. तो हमने लास्ट चैप्टर में देखा है कि जो मैटर होता है वो किस चीज से बना होता है, Atom से। Atom से। चाहे हम सॉलिड की बात कर लें, लिक्विड की बात कर लें या गैस की, वो किससे बना होता है, Atom से। और अभी अभी हमने देखा कि एटम्स के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं जिनको बोलते हैं सब एटॉमिक पार्टिकल्स। तो देखो क्या होता है कि ये जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं वो तीन तरीके के होते हैं, three types of sub atomic particles. तो कौन कौन से तीन तरीके के सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं? पहला होता है electron, दूसरा होता है proton, तीसरा होता है neutron. तो स्टूडेंट्स आप बहुत ध्यान से देखें, आपको ये नाम एकदम याद होने चाहिए कि Atom के अंदर तीन तरह के सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, तीन तरह के सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, electron, proton एंड neutron. अब ये जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं इनकी कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में हम देखेंगे। जैसे सबसे पहले हम इनके मास के बारे में देखेंगे कि इनका क्या मास होता है, क्या लगता है आपको इनका मास कितना होना चाहिए। देखो Atom तो खुद ही इतना छोटा होता है और ये Atom के अंदर और भी छोटे, तो इनका मास तो बहुत ही कम होता होगा, बहुत छोटे होते हैं तो, तो फिर भी कितना मास होता है। Electron के मास की बात करें तो वो होता है nine into ten to power minus twenty eight gram, ये होता है एक electron का मास। एक proton का जो मास होता है वो होता है one point six into ten to power minus twenty four gram. एक neutron का मास की बात करें तो वो होता है one point six into ten to power minus twenty four gram. सही है। तो एक चीज जो आप सबसे पहले ध्यान दें कि मास बहुत कम है, जैसा मैं बोल रहा था, देखो ten into ten to power minus twenty eight, minus twenty four, minus twenty four, तो मास बहुत ही कम है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट आप ध्यान दें, और आपने ध्यान दिया भी होगा कि proton और neutron का मैंने सेम मास लिखा है, तो इन दोनों का जो मास होता है वो ऑलमोस्ट सेम होता है, ऑलमोस्ट। तो इस पॉइंट को हम लिख लेंगे, proton and neutron have almost same mass.
same mass. अच्छा, मैं ऑलमोस्ट वर्ड क्यों यूज कर रहा हूं? यहां पर तो देख के आपको लग रहा हो कि एग्जैक्टली सेम मास है दोनों का, ऐसा नहीं होता है। दोनों का मास जो हमने यहां पे लिखा है वो एग्जैक्ट मास हमने नहीं लिखा है दोनों का, दोनों का हमने अप्रोक्सीमेट मास लिखा है और अप्रोक्सीमेट मास दोनों का सेम होता है। टू बी वेरी एक्यूरेट दोनों का मास थोड़ा सा अलग होता है, बट हम अपने डिस्कशन में यही मानेंगे मोस्ट ऑफ द टाइम कि दोनों का मास सेम होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट जो आपको नोट करना चाहिए वो ये है कि electron का मास काफी कम है। देखो ten to minus twenty eight और इन दोनों में माइनस ट्वेंटी फोर, तो electron का मास बहुत ही कम होता है। तो हम लिखेंगे electron is much, electron, E for electron is much lighter than proton and neutron. यहां पे एक और इंटरेस्टिंग सा काम करते हैं, ये electron और proton जो है इनके मासेस को डिवाइड करके देखते हैं क्या आता है। तो हम यहां पे लिखेंगे mass of proton divide by mass of electron. तो मास ऑफ proton हम ये लिख लेंगे, that is 1.6 into ten to power minus twenty four gram divide by mass of electron, that is 9 into ten to power minus twenty eight gram. जब इसको डिवाइड करोगे तो आपको मिलेगा 1777.77, इतना आएगा, which is approximately equals to 2000, right. यहां पे एक चीज और आप ध्यान दे सकते हो कि आप मास ऑफ proton की जगह पे अगर neutron का भी मास लेते हैं तो भी यही रेशियो आता ऑब्वियसली, क्योंकि neutron का जो मास है वो भी यही है। अब देखो ये जो डेटा आया है लगभग 2000 का, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब समझिए आप। इसका मतलब यह है कि electron के मास से, electron के मास से proton का मास, proton का मास ज्यादा है। कितने टाइम्स ज्यादा है, कितने टाइम्स ज्यादा है? 2000 टाइम्स। Electron के मास के कंपैरिजन में proton का मास 2000 टाइम्स ज्यादा है, 2000 ज्यादा है। 2000 आप नोट करें बहुत बड़ा नंबर होता है, बहुत बड़ा नंबर है। मतलब electron और proton के मास को हम कंपेयर करें तो proton का मास बहुत ज्यादा है electron से, proton का मास बहुत ज्यादा है electron से। देखो आपको देखने में लग रहा होगा कि proton का मास कम है बहुत, माइनस ट्वेंटी फोर है यहां पे, बिल्कुल proton का मास कम है, लेकिन electron का तो और भी कम है, बहुत ही कम है। Electron के कंपैरिजन में proton का मास बहुत ज्यादा है, या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं proton के कंपैरिजन में electron का मास बहुत ही कम है, बहुत ही कम है। तो इनफैक्ट हम यहां पे लिखेंगे mass of electron is negligible, is negligible compared to मास ऑफ proton और neutron. Proton neutron से कंपेयर करें तो electron का मास नेग्लिजिबल होता है, मतलब कहने का कि बहुत ही कम होता है। देखो ये मास वाली जो बात है वो कुछ ऐसी है कि सपोज करो एक एलिफेंट है और एक छोटा सा एंट है, तो एंट जो है ये उसका तो मास बहुत कम होगा ना compare to elephant. Compare to elephant, elephant के कंपैरिजन में एंट का मास बहुत कम होगा। तो हम बोल सकते हैं कि एलिफेंट के कंपैरिजन में जो एंट है उसका मास कैसा है, नेग्लिजिबल, नेग्लिजिबल। कुछ वैसी सिचुएशन हमारे पास यहां पे है कि proton का मास बहुत ज्यादा है electron से, तो हम बोल रहे हैं कि mass of electron is negligible compare to mass of proton और neutron. एक बात और देखिए मास से रिलेटेड, proton का जो मास होता है उसको हम लिख सकते हैं वन यू, वन यू या वन ए एम यू। ये यूनिट जो है मास की वो हमने लास्ट चैप्टर में देखी थी, याद होगा आपको। तो उस यूनिट में अगर हम देखेंगे तो proton का मास आता है वन यू, neutron का मास भी आप समझ गए होंगे ऑब्वियसली आएगा वन यू। और electron की मास की बात करने कोई ज्यादा मतलब ही नहीं होता है क्योंकि उसका मास हम नेग्लिजिबल लेते हैं, ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल। ठीक है, तो ये हो गई मास की बात। अब हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे, अब हम बात करेंगे चार्ज की। चार्ज, ठीक है, तो ये जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं उन पे चार्ज होता है। चार्ज क्या चीज होती है ये हमने लोअर क्लासेस में पढ़ा है, और आपको याद होगा कि टू टाइप्स के चार्जेस होते हैं, दो तरीके के चार्जेस होते हैं। कौन कौन से होते हैं स्टूडेंट जरा बताया मुझे। एक होता है पॉजिटिव चार्ज और एक होता है निगेटिव चार्ज, याद आ रहा होगा आपको। तो अब ये जो electron होता है उस पे निगेटिव चार्ज होता है, निगेटिव, और ये जो proton होता है उस पे पॉजिटिव चार्ज होता है, और ये जो neutron होता है उस पे कोई भी चार्ज नहीं होता है, वो चार्जलेस होता है। This is very interesting. एक सब एटॉमिक पार्टिकल electron पे निगेटिव चार्ज, दूसरे सब एटॉमिक पार्टिकल proton पे पॉजिटिव चार्ज, तीसरे सब एटॉमिक पार्टिकल neutron पे कोई भी चार्ज नहीं होता है। अब देखो electron पे निगेटिव चार्ज होता है तो कितना चार्ज होता है, वो होता है minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Charge की यूनिट कूलम होती है, हमने पढ़ा है लोअर क्लासेस में। वैसे proton पे जो चार्ज होता है वो होता है plus one point six into ten to power minus nineteen coulomb, और ऑब्वियसली neutron पे तो चार्ज है ही नहीं, मतलब जीरो चार्ज। तो क्लियरली आप एक बात यहां पे नोटिस कर पा रहे होंगे कि electron और proton दोनों पे जो चार्ज है वो अपोजिट है, एक पे निगेटिव है और एक पे पॉजिटिव है, लेकिन वैल्यू जो चार्ज की है दोनों पे सेम है, one point six into ten to power minus nineteen coulomb. तो इसको भी मैं लिखना चाहता हूं लेकिन कहां लिखूं, कोई जगह नहीं बची है। इस पार्ट को मैं रब कर देता हूं, इसकी जरूरत नहीं है हमें अभी। तो हम लिख लेंगे कि Electron and proton have same value of charge, same value of charge, ठीक है, दोनों पे चार्ज की वैल्यू जो है वो सेम होती है। कई बार electron पे ये जो चार्ज होता है उसको हम प्लस वन चार्ज बोलते हैं, सॉरी माइनस वन चार्ज बोलते हैं। proton पे ये जो चार्ज है उसको हम प्लस वन चार्ज बोलते हैं। कहने का मतलब है कि अगर कोई ऐसी चीज है उस पे इसका टू टाइम्स चार्ज होगा, इसका टू टाइम्स चार्ज होगा, तो हम उससे बोल सकते हैं कि चार्ज इज प्लस टू। ओके, अगर कोई ऐसी चीज है जिसपे इसका तीन गुना चार्ज होगा तो हम बोल सकते हैं उस पे चार्ज इज प्लस थ्री। समझ रहे हो मेरी बात? वैसे कोई ऐसी चीज है जिसपे इसका दो गुना चार्ज है तो हम बोलेंगे माइनस टू, ठीक, समझ गए होंगे। किसी चीज पे इसका तीन गुना चार्ज है तो हम बोलेंगे माइनस थ्री। और फिर ये जो electron है, कई बार उसके लिए हम ये सिंबल यूज करते हैं ई टू द पावर माइनस, ठीक है। तो ये लिखने का मतलब हम समझ जाएंगे कि हम electron की बात कर रहे हैं। वैसे proton के लिए हम सिंबल यूज करते हैं पी और उसके ऊपर प्लस साइन। क्यों ऐसा सिंबल यूज कर रहे हैं वो बहुत क्लियर सी बात है। तो उससे आप सोचिए कि neutron का क्या सिंबल होता होगा, बताएं आप। neutron के लिए एन आना चाहिए और ऊपर क्या, कुछ नहीं, क्योंकि उस पर कोई चार्ज नहीं होता है। तो this is symbol of electron, this is symbol of proton and this is symbol of neutron. तो आप ध्यान दें हमने क्या क्या पढ़ा, हमने पढ़ा कि तीन टाइप के सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, electron, proton, neutron. उनका कितना कितना मास होता है हमने ये देखा, उसको एएमयू यूनिट में भी लिख सकते हैं। उन पे कितना कितना चार्ज होता है ये हमने देखा, उनका क्या सिंबल होता है ये हमने देखा, which is very important actually. और कुछ हमने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नोट डाउन भी यहां पर कर लिए हैं जो आपको याद होने चाहिए। चलिए एक सिंपल सा क्वेश्चन करते हैं। Find the net charge, find the net charge on an atom in the following cases. देखो जैसे ये तीन केसेस दिए हुए हैं, सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है। जैसे इस पर अटैक करते हैं सबसे पहले, तो ये एक Atom है, उसमें दिया हुआ है कि एक electron है और एक proton है। तो इस Atom पे टोटल चार्ज या नेट चार्ज कितना हुआ ये हमें बताना है। इस Atom पे नेट चार्ज कितना हुआ ये बताना है। इसमें एक electron है और एक proton है। बड़ी सिंपल सी बात है, एक electron होने के कारण, एक electron होने के कारण इसके अंदर चार्ज होगा माइनस वन, ठीक है, और एक proton होने के कारण इस पे चार्ज होगा प्लस वन। तो टोटल मिला के कितना चार्ज हो गया, जीरो, ठीक। Electron के कारण जितना निगेटिव चार्ज है, proton के कारण उतना ही पॉजिटिव, तो टोटल चार्ज हम बोलेंगे zero. That will be our answer. Okay, second वाला पार्ट देखते हैं। इसमें दो electron है, दो proton और एक neutron है। तो हम बता, हमें बताना है कि नेट या टोटल चार्ज इसके अंदर कितना होगा। दो इलेक्ट्रॉन्स होने के कारण हम बोल सकते हैं कि उसके अंदर माइनस टू चार्ज है, दो proton होने के कारण हम बोल सकते हैं प्लस टू चार्ज है, और neutron होने के कारण हम क्या बोल सकते हैं, neutron पर तो कोई चार्ज होता ही नहीं है। तो इन सबको हम ऐड करें तो वन सेकेंड हमारे पास आएगा जीरो चार्ज, मतलब इस Atom पे भी कोई टोटल चार्ज नहीं है, कोई टोटल चार्ज नहीं है।
ये तीसरा केस अगर हम देखें तो इसमें देखें दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो दो electron के कारण हमारे पास चार्ज आएगा माइनस टू। तीन proton है, ध्यान दें तीन proton है, तो तीन proton के कारण हमारे पास चार्ज होगा प्लस थ्री। और दो neutron है, neutron के कारण कितना चार्ज होता है स्टूडेंट, जीरो। तो हम टोटल देखेंगे तो हमारे पास प्लस वन चार्ज आएगा, प्लस वन। और एक्चुअली प्लस वन चार्ज का मतलब है plus one point six into ten to power minus nineteen coulomb. ये हमारा आंसर होगा इसके कि हमारे पास इस Atom में जो टोटल चार्ज है वो है इतना। समझ रहे हो आप मेरी बात? Very simple question. एक चीज और मैं आपसे पूछ सकता हूं इस क्वेश्चन में, मास के बारे में डिस्कस करते हैं। हर Atom का मास बताना आपको इस यूनिट में। क्या लगता है आपको इसका मास कैसे पता करेंगे हम? देखो एक तो इसमें electron है तो उसका मास तो निग्लिजिबल होता है, उसको इग्नोर कर देंगे मास के लिए, और एक proton है उसका मास होता है, तो एक proton है तो उसके कारण मास हो जाएगा वन यू। इस केस में सोचिए, आप बताएं, सोच लिया होगा आपने, आई एम श्योर, electron के मास को निग्लेक्ट कर देंगे, दो proton और एक neutron, तो टोटल मास हो जाएगा थ्री यू। इस केस में electron का मास निग्लेक्ट कर देंगे, थ्री proton एंड दो neutron, टोटल मास कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स, फाइव यू, लाइक दिस। तो स्टूडेंट्स अब हम थोड़ी सी हिस्ट्री की बात करेंगे, discovery of sub atomic particles. तो ये जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं उनकी डिस्कवरी कैसे हुई, कैसे हमें पता चला कि वो होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे electron की, फिर proton neutron की। तो हमें कैसे पता चला कि electron होते हैं और किसने बताया? तो देखें आप, electron was discovered by J J Thomson in 1897। तो ये जे जे थॉम्सन है, इन्होंने कई सारे एक्सपेरिमेंट्स किए, उसके बेसिस पे 1897 में उन्होंने बताया कि electron जैसा एक सब एटॉमिक पार्टिकल होता है, मतलब उन्होंने खोज की थी electron की। उसके लिए जे जे थॉम्सन को नोबेल प्राइज भी दिया गया था, Nobel prize in 1906 for discovery of electron. मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जे जे थॉम्सन जो है बहुत ही महान साइंटिस्ट थे। इन्होंने तो नोबेल प्राइज जीता ही, लेकिन इनके बहुत सारे असिस्टेंट्स ने भी नोबेल प्राइज जीता। जैसे कोई भी बड़ा साइंटिस्ट होता है तो उसके बहुत सारे असिस्टेंट्स होते हैं जो उनके अंडर काम करते हैं, बेसिकली इनके चेले चपाटी अगर बोले तो। तो इनके बहुत सारे चेले चपाटी थे, उनमें से सात असिस्टेंट्स को, सेवन असिस्टेंट्स को आगे जाके नोबेल प्राइज से नवाजा गया। तो आप समझ सकते हैं कि कितने महान साइंटिस्ट रहे होंगे। देखो मैंने आपको बताया कि इन्होंने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए थे electron की डिस्कवरी करने के लिए। तो उन्होंने कुछ इस टाइप का एक सेटअप यूज किया था, इस टाइप का इंस्ट्रूमेंट यूज किया था जिसको हम बोलते हैं डिस्चार्ज ट्यूब। डिस्चार्ज ट्यूब, कई बार उसको गैस डिस्चार्ज ट्यूब भी बोलते हैं। ऐसे तो ये ट्यूब बड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है, ये अपरेटस बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है और बहुत डिटेल में तो इसके बारे में हम हायर क्लास में पढ़ेंगे, बट बहुत थोड़ा सा हम यहाँ पे जान सकते हैं, हालांकि हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट बिल्कुल भी नहीं है। देखो इसमें क्या होता है, आप देख सकते हैं एक इनक्लोजर होता है, ऐसे ग्लास का होता है, ग्लास का, ठीक है, उसके अंदर गैस होती है कोई, उसके अंदर यहाँ पे एक मेटल प्लेट होती है जिसको हम एनोड बोलते हैं, यहाँ पे दूसरी मेटल प्लेट होती है जिसको हम कैथोड बोलते हैं। और दोनों प्लेट आप देखो इस तरह से ज्वाइंट होते हैं थ्रू अ बैटरी। इसको बैटरी बोलते हैं, आपने थोड़ा सा पढ़ा होगा लोअर क्लासेस में, ठीक है। तो जे जे थॉम्सन ने क्या देखा कि अप्रोप्रिएट सिचुएशन के अंदर जब इस इंस्ट्रूमेंट को यूज करते हैं, अप्रोप्रिएट सिचुएशन में इस इंस्ट्रूमेंट को जब यूज करते हैं तो कैथोड से, कैथोड से उन्होंने देखा कि कुछ चीजें निकलती हैं, ठीक है। इससे बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टिकल्स निकलते हैं, इन्होंने देखा बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टिकल्स निकलते हैं और उन पर निगेटिव चार्ज होता है। तो इन्हीं छोटे-छोटे निगेटिव पार्टिकल्स को electron बोला गया। इस बात को हम लिख भी सकते हैं, He observed stream of negatively charged particles coming out of cathode of discharge tube, जैसा कि मैंने आपको बताया। These particles were called protons. Sorry, these particles were called electrons. Electrons, electrons. Okay. एक चीज मैं आपको और बता सकता हूं जो कई बार आपसे पूछी जा सकती है कि ये जो बहुत सारे पार्टिकल्स यहां से निकल रहे थे कैथोड से, उनको कैथोड रेज ही बोला जाता है, कैथोड रेज। ओके, क्यों कैथोड रेज बोला जाता है? क्योंकि वो कैथोड से निकल रहे हैं। फिर से हम लिख सकते हैं, the collection of negatively charged particles emitted from cathode, emitted from cathode of discharge tube is called cathode rays.